Crown of the head का क्या मतलब होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Crown of the head का दो तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। एक तो सिर का जो ये ऊपर का हिस्सा होता है, यानी कि सिर का जो ऊपरी पार्ट होता है जहाँ पर कोई ताज पहना जाता है, तो उस हिस्से को Crown of the head कहा जाता है, यानी कि crown of the head refers to the top part of the head located above the forehead and behind the top of skull. It is often considered the highest and most central point of the head, यानी कि ये सिर का जो है सबसे ऊंचा और हाईएस्ट पॉइंट होता है और इसको Crown of the head कहते हैं। और दूसरा क्राउन ऑफ हेड का मतलब होता है सिर पर पहना जाने वाला ताज, यानी कि कोई भी राजा, जो पुराने ज़माने में राजा महाराजा होते थे, वो सिर पर जो ताज पहनते थे उसको भी Crown of the head कहा जा सकता है या कहा जाता था। तो आइए अब इसको कुछ एग्जाम्पल सेंटेंसेस से और अच्छे से समझ लेते हैं। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि उसे अपने सिर के ऊपर के हिस्से में दर्द हो रहा था, तो आप कह सकते हैं she had a headache right at the crown of her head. या फिर आप कह सकते हैं सिर के ऊपर का हिस्सा वही भाग है जहां लोग अक्सर टोपी रखते हैं, तो आप कह सकते हैं the crown of the head is where people often place a hat, यानी कि जहां पर हैट या ताज को रखा जाता है उसी को Crown of the head कहा जाता है।
अब आप किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।